कुछ दिनों पहले मैंने क्वांट के स्मॉल कैप फंड का यहाँ पे review किया था, तो कई लोगों ने कमेंट सेक्शन में बोला कि भाई स्मॉल कैप के इंडेक्स फंड भी बताओ जिन्होंने इस साल जो है ऑलमोस्ट जितने भी एक्टिव म्यूचुअल फंड्स है उनके बराबर रिटर्न निकाल के दिया है। तो क्यों हम लोग एक्टिव फंड के अंदर इन्वेस्ट कर रहे हैं, क्यों ना हम लोग स्मॉल कैप के अंदर भी पैसिव इन्वेस्टिंग स्टार्ट कर सके। तो इस वीडियो के अंदर गाइस मैं डिस्कस करने वाला हूँ best small cap index fund in 2024। Plus आपको active small cap fund choose करने चाहिए या फिर passive small cap index fund choose करने चाहिए, दोनों के बीच में हम लोग प्रॉपर कंपैरिजन करेंगे और एक कंक्लूजन निकालने की कोशिश करेंगे। वीडियो गाइस शुरू करने से पहले बताना चाहूँगा, अगर आप डायरेक्ट म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो लिंक्स मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है। और प्लीज़ मैं कोई भी सेबी रजिस्टर्ड फाइनेंशियल एडवाइजर नहीं हूं, तो ये वीडियो केवल एजुकेशन पर्पस के लिए है। सबसे पहले गाइस बात करते हैं कि स्मॉल कैप 250 इंडेक्स आखिर होता क्या है। तो देखिए स्मॉल कैप 250 इंडेक्स जो है हमारे एनएसई के अंदर 251 से लेकर 500 वाली जो कंपनीज होती है, यानी ये जो 250 कंपनीज जो लिस्टेड है नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर, उन सभी का ये इंडाइसेस होता है। जैसे कि मिड कैप हमारा 150 होता है जिसके अंदर 150 कंपनियां शामिल होती है। तो जैसे हमारा मिड कैप 150 खत्म होता है तो उसके बाद में जो 250 नंबर 1 वाली कंपनी होती है वहां से सीधा 250 कंपनियां जो है स्मॉल कैप 250 इंडेक्स के अंदर रेफर करती है। इन सारी कंपनियों का जो मार्केट कैप है वो 250 से 5000 करोड़ के बीच में होता है। इसके अंदर सारी mostly early age small companies होती है। इसके रिटर्न्स भी हाई पोटेंशियल रहते हैं, लेकिन ऑब्वियसली बात है अगर हाई है तो रिस्क भी आपका थोड़ा सा यहाँ पे हाई रहता है। अगर देखिए गाइस यहाँ पे अगर मैं कंपनीज की बात करूँ तो आप मेरी स्क्रीन के सामने यहाँ पे देख सकते हैं। अगर यहाँ पे मैं, अ, वेटेज की यहाँ पे बात करूँ कि सबसे ज्यादा वेटेज किसका है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आईडीबीआई बैंक हो गया, सुजलॉन एनर्जी हो गया, बीएसई लिमिटेड, सीडीएसएल लिमिटेड हो गया, सीएंट लिमिटेड हो गया, केईआई इंडस्ट्रीज हो गया, आईडीएफसी लिमिटेड हो गया, एंजल वन लिमिटेड हो गया। तो ऐसी टोटल यहाँ पे 250 कंपनियां बेसिकली लिस्टेड होती है। इसके अंदर गाइस अगर मैं सेक्टर की बात करूँ तो फाइनेंशियल सर्विस वाला सेक्टर सबसे ज्यादा इसका वेटेज है 23% का, कैपिटल गुड्स जो है 15% का है, हेल्थ केयर देखेंगे तो 9% का है और IT sector 6% का है। अब गाइस बात करते हैं कि कौन से मार्केट के अंदर ऐसे म्यूचुअल फंड्स हैं जो कि स्मॉल कैप इंडेक्स यहाँ पे प्रोवाइड करते हैं। तो वैसे तो अगर आप देखेंगे तो नॉर्मली 6 से 7 है। तो अगर मैं एयूएम साइज यहाँ पे बात करूं तो सबसे बड़ा जो फंड है वो है निप्पॉन इंडिया का nifty small cap 250 index fund, जिसके अंदर 719 करोड़ से भी ज्यादा इन्वेस्टेड है। यहाँ पे आप साइड में एक्सपेंस रेशियो भी देख सकते हैं इनका, इसका एक्सपेंस रेशियो 0.32% का है। इसके बाद में मोतीलाल ओसवाल का nifty small cap 250 index fund है जिसका एयूएम साइज जो है 453 करोड़ से और 0.36% का जो है एक्सपेंस रेशियो है। इसके बाद में रिसेंटली लॉन्च हुआ था एसबीआई का nifty small cap 250 index fund, जो पिछले साल ही हुआ था, लेकिन अच्छा खासा इसने एयूएम साइज एक्वायर कर रखा है तीन बत्तीस करोड़ रुपए का और पॉइंट फोर्टी वन परसेंट का एक्सपेंस रेशियो है। इसके अलावा आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल का भी है जो कि एक सौ तिरासी करोड़ का ईयूएम साइज है और पॉइंट थर्टी का एक्सपेंस रेशियो है। इसके अलावा एचडीएफसी वगैरह भी है, लेकिन उनका ईयूएम साइज जो है सौ करोड़ के नीचे है। देखिए गाइस, अगर यहाँ पे मैं रिटर्न्स वाइज यहाँ पे बात करूँ तो पिछले एक साल के अंदर जो स्मॉल कैप 250 इंडेक्स फंड है वो यहाँ पे 54% से भी ज्यादा का इसने रिटर्न निकाल के दिया है। पिछले अगर आप पांच साल में भी कंपेरिजन करेंगे तो एक सौ छिहत्तर परसेंट का ग्रोथ है। देखिए गाइस, अगर मैं सबसे पुराने fund Motilal Oswal Nifty small cap 250 index fund की बात करूं तो ये बेसिकली 2019 के अंदर यहाँ पे लॉन्च हो गया था। एक साल के अंदर जो small cap 250 index fund है इसने 54% का रिटर्न इसने भी बना के दिया है, क्योंकि जैसे इंडेक्स परफॉर्म करेगा ये सारे म्यूचुअल फंड भी वैसे ही परफॉर्म करेंगे। पिछले दो सालों का सीएजीआर यहाँ पे 19% का और पिछले तीन सालों का सीएजीआर जो है 31% का है। वहीं पे गाइस अगर मैं निप्पॉन इंडिया की भी बात करूँ तो उसका भी आपको ऑलमोस्ट सेम रिटर्न्स देखने को मिलेगा, बस कुछ पॉइंट्स के अंदर डिफरेंस देखने को मिलता है जो कि बेसिकली आपका ट्रैकिंग एरर रहता है। इसके अलावा चाहे गाइस आईसीआईसीआई से ले लो या फिर सिंपली तरीके से एसबीआई ले लो, सभी का आपको यहाँ पे same kind of the returns देखने को मिलने वाला है। तो मान लीजिए गाइस अगर आपने यहाँ पे सिंपली तरीके से हजार रुपए की भी एसआईपी की होती है इंडेक्स फंड के अंदर, तो पिछले तीन सालों के अंदर आपको जो है 32% से भी ज्यादा का सीएजीआर देखने को मिल जाता है। अब गाइस आप लोगों के माइंड के अंदर ये डाउट रहेगा कि क्या हमें एक्टिव म्यूचुअल फंड को चूज करना चाहिए या फिर इन टाइप के इंडेक्स फंड के साथ में हमें जाना चाहिए, क्योंकि नॉर्मली आप अगर देखेंगे तो लार्ज कैप मिड कैप में ये कहा जाता है कि कई सारे एक्टिव म्यूचुअल फंड इंडेक्स को भी बीट नहीं कर पाते। तो इसके लिए हम लोगों ने क्या किया है, स्मॉल कैप कैटेगरी के ही दो लीडिंग म्यूचुअल फंड क्वांट और निप्पॉन को ही हम लोगों ने स्मॉल कैप 250 इंडेक्स के साथ में यहाँ पे कंपैरिजन किया है। तो यहाँ पे आप रिटर्न वाइज देख सकते हैं, अगर मैं पिछले तीन महीने का, छह महीने का और एक साल का रिटर्न कंपैरिजन करूँ यहाँ पे इंडेक्स फंड के साथ में, तो डेफिनेटली इस साल यहाँ पे सभी ने बहुत अच्छे रिटर्न बना के दिए हैं। यानी कि जो टॉप टू कैटेगरी के एक्टिव म्यूचुअल फंड है क्वांट और निप्पॉन, उसने 50% से भी ज़्यादा का रिटर्न निकाल के दिया है। और हमारे जो इंडेक्स फंड है मोतीलाल ओसवाल के और निप्पॉन इंडिया के, उसने भी बाई फिफ्टी फोर फोर परसेंट के यहाँ पे जो है सबसे ज़्यादा रिटर्न निकाल के दिए। क्योंकि अगर आप पूरी स्मॉल कैप कैटेगरी भी उठाओगे तो उसमें क्वांट ने ही सबसे ज़्यादा इस साल 55% के रिटर्न निकाल के दिए है। और यहाँ पे स्मॉल कैप जो 250 इंडेक्स है ऑलमोस्ट जो है 54.87% का यहाँ पे रिटर्न निकाल चुका है। लेकिन गाइस इसी चीज को अगर आप एक लॉन्ग टर्म के विजन के हिसाब से देखते हैं, जैसे कि अगर मैं तीन साल का यहाँ पे कंपेरिजन करना चाहूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं क्वांट ने यहाँ पे 45% का सीएजीआर निकाल के दिया था, निप्पॉन ने यहाँ पे 40% का सीएजीआर निकाल के दिया है। वहीं पे इंडेक्स फंड की बात करूं तो वो सिर्फ 32% के यहाँ पे रिटर्न के ऊपर रुक चुके हैं। तो देखिए अगर आप एक लॉन्ग टर्म पीरियड देख रहे हैं तो डेफिनेटली जितने भी अच्छे वाले एक्टिव म्यूचुअल फंड्स हैं उन्होंने डेफिनेटली यहाँ पे अपने इंडेक्स को जो है बीट कर रखा है। तो देखिए गाइस अगर मैं ओवरऑल यहाँ पे कंक्लूजन देना चाहूँ, अगर आप किसी भी स्मॉल कैप म्यूचुअल फंड के अंदर इन्वेस्ट कर रहे हैं और अपना सीएजीआर चेक कर लीजिए, अगर उसका तीन साल का सीएजीआर 32% भी नहीं निकलता तो डेफिनेटली आपको अपने स्मॉल कैप को यहाँ पे रिव्यू करने की जरूरत है। Let suppose अगर आपने एक अच्छा स्मॉल कैप यहाँ पे चूज आउट कर रखा है और वो काफी अच्छे रिटर्न्स निकाल के दे रहा है, अपने इंडेक्स को भी बीट कर रहा है, तो डेफिनेटली आपको 250 इंडेक्स फंड की तरफ नहीं जाना चाहिए। लेकिन आपको समझ में ही नहीं आ रहा कि मुझे कौन सा फंड चूज करना चाहिए अपने अकॉर्डिंग स्मॉल कैप कैटेगरी के अंदर, तो डेफिनेटली तरीके से आप small cap 250 index fund की तरफ भी जा सकते हैं। So guys hope you like this video, please subscribe channel. और इसके पहले भी हम लोगों ने क्वांट, निप्पॉन और कई सारे active small cap mutual funds के ऊपर वीडियो बना रखे, उन सभी की सपोर्टेड लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा। Thank you guys, thank you very much.